अब भी हम लोग देखेंगे कैसे ये DVD ड्राइब को एसेंबल करें एसेंबली के लिए आप देख सकते हैं ये पूरी लेट सेंबली को पहले ये ड्राइब में आपको फिक्स करना पड़ेगा इसके लिए पहले आप इसको फ्लेज कर ले पहले आप ये रबर स्टैंड अप से पहले इसे फिक्स कर ले उसके बाद लेंस असेंबली को बिठा ले दोनों स्क्रियू को कस ले उसके बाद आपटियस असेंबले को फिक्स कर लेज़े पहले हैं और आप ये head cable जो है lens assembly को connect कर ले और इसके बाद ये plastic lock को प्रेस कर ले ताकि ये cable अपनी आप lock हो जाएगा इसके बाद आप इसे पीछे की तरफ rotate कर ले और ये जो spindle motor का cable है main logic port को connect कर ले यहाँ पर आप इसको अभी lens assembly आपका फुरा fix हो गया है अभी आप इसे देख सकते हैं इसके बाद आप ये tray को disk drive में connect करें ट्रे को disk drive में connect करने के लिए आप उसके जो दो slider है ये दो slider है जिसके उपर से ये tray movement होता है उसी पर रखें और जैसे ही आप उसे push करेंगे तो अपनी आपो अंदर चला जाएगा और ये tray अपनी आप बेट जाएगा उसके बाद आप टाफ कवर है उसको connect कर लें इसके बाद जो फ्रेंट कवर है उसको आप लगा लें उसके बाद ये face plate है आप इसे connect कर लें जैसे ही आप इसे push करेंगे अपनी आप वो लॉक हो जाएगा इसके बाद आप ये tray को close कर सकतें इसके बाद आप ये bottom cover को पहले ये lock में फसा के तीनो plastic के जो lock है उसमें फसाने के बाद आप उसे press कर लें तब कि आप बेट जाएगा उसके बाद जो 4 screws हैं आप उसे फिर से कि दाल अभर्स कर दाल्म कि ख़icios हैं कि ले से प् rearrange कि ले आप बड़से के वज़ benim दाल्म कूश बड़से के ऩशने के अड़से को जब दाल्म अब का पूरा assembling और disassembling DVD drive का इस तरह से कर सकते हैं Thank you